के लिरए एक कैप लेकिया है कि यहाँ ब्लेक और यहाँ से बनाओंगे ब्लैक और यहाँ से ऐख बनाऊंगे इस तरह से गुं понял है जो पीछे का धागा इसे खीचते हुए अपनी और लाना आपको हब यहां से chain बनाएंगे एक दो और यह तीन तीन chain हुमारी पहली डबल क्रोसे होगी अब इस यहां रिंग के अंदर डालेंगे डबल क्रोसे बनाना शुरू करेंगे क्रोटल हमें इस रिंग के अंदर डालते हुए सोलर डबल क्रोसे बनाते हुए कंप्रीट करना सिक्स्टीन डबल क्रोसे बनाएंगे इस रिंग के अंदर तो चलिए सिक्स्टीन डबल क्रोसे कर लिए फिर आगे आपको दिखाती हूँ यहां पर मैंने सोलर डबल क्रोसे बनाते हुए कंप्रीट कर लिए अब यह जो छोटा सधागा इसे पकड़ते हुआ हम इस तरह से खीच लेंगे और इसकी गोलाई को बंद कर देंगे सबसे पहले जो हमने तीन चेन लिए इस चेन में जाके हम इस तरह से स्लिप करते हुआ से हम निकाल लेंगे पहले चेन से यहां पर हमारी है राउंड पहले राउंड अब भी होई दोसीरी राउंड के लिए एक दो और यह तीन चेन लेंगे तीन चेन को पहले ड़ीटी से हमें काउंट करेंगे यहां पर डलना है आपको यहां पर देखें एक chain है बगल में डबल क्रोज है ठीक है यह ने सुची कि एक ही chain है यहां पर दो दिख री होगे आपको देखें एक यहां पर लूप देखती है एक यहां पर थे इस वाले पर डालना है मैं इसलिए कभी-कभी मैं जो तीन chain बना दे उसी count नहीं करती हूं तो दो हो गई फिर उसके next वाली जो chain है इसमें भी हम डालेंगे यहां भी हमें दो बनाना यानि कि इस round में आपको 32 डबल क्रोज है बनाते विए complete करना है 32 डबल क्रोज है बनाएंगे ठीक है हर chain पर दो दो क्यों 32 डबल क्रोज से बनाते हैं अब यह दूसरे round हमारे complete हो गई अब जो हमारे देखिए chain बने हुए एक दो और यह तीन तीसरी वाली chain पर जाएंगे slip करते हैं इसे हम joint कर लेंगे अब यहां से थोड़ से design change होगी अब ध्यान से देखिए गए chain बनाएंगे अगर chain नहीं बनाते है तो धागा को इस तरह से हलका से लंबा कीचिन ठीक है थोड़ा से पर धागा लेंगे अब यहां पर देखिए एक double crochet दिखरेंगे और एक chain तो सबसे फास्ट रोली chain पर में इस तरह से उठाएंगे इसे और ऐसे लिया और इसे front post double crochet बना लेंगे इस तरह से दो फंद निकाले फिर से दो फंद ठीक है एक front post double crochet होगी एक front post double crochet इसके next early double crochet को फिर से इस तरह से उठाना है और double crochet बनाएंगे ठीक है अब अगले दो double crochet में से पहला double crochet में एक double crochet बनाएंगे अब उसके जो अगले double crochet है इसमें हमें दो double crochet बनाएंगे एक double crochet है और यह दूसरा double crochet है ठीक है फिर अगली दो double crochet है में हमें front post double crochet है बनाना इस तरह से एक डबल क्रोशे है उसके अगले वाले में फिर से एक डबल क्रोशे इस तरह से धागा आगे डालते वे यानि क्रोशे आगे डालते वे फिर नॉर्मल दो डबल क्रोशे में से सबसे फर्स्ट वाले में वन डबल क्रोशे बनाएंगे ऐसे लिए पहले में एक डबल क्रोशे दूसरी वाली में तो डबल क्रोशे बनाएंगे एक डबल क्रोशे है और ये दूसरी डबल क्रोशे है समझ में आ गई होगे आपको अब देखें फिर से एक और और दिखा देती है अगले दो डबल कोसे में front post डबल कोसे बनाना है इस तरह से हमने उठाए है one front post और ये second front post ठीक है अब अगले दो डबल कोसे हैं में सबसे first value में one double cross है second value में two double cross है ऐसे लिए one double cross है second value पे two double cross है one और ये two round को complete करेंगे इसी तरह से round complete करते हैं फिर आगे दिखाते हैं इस तरह से देखिए हमारी second round भी complete हो गई sorry third round one two और ये three ठीक है सबसे first में जो हमने यहाँ पर बनायवा था front post इसके उपर जो chain है यहाँ पर लेंगे और इस तरह से slip करते हैं इसे हम joint कर लेंगे फिर एक chain लेंगे अलका सा धागा लंबा खिचेंगे और फ्रंट पोस्ट के उपर फिर से front post करेंगे इस तरह से लिए हमने इस धागों काई से उठाना आपको ऐसे लिए खिचा पहला front post और ये दूसरा front post अब देखिए यहाँ पर तीन double cross है normal double cross है ठीक है एक दो तीन इस रांग में हमें फिर से double cross है बनाना है first में एक बनाएंगे second में एक बनाएंगे third में दो बनाएंगे ठीक है एक double cross है पहली वाली chain में यानि दूसरे double cross के ओपर फिर से एक double cross है बनाएंगे और तीसरी वाली जो double cross है ये वाली इसके ओपर हमें दो double cross है बनाना है एक और ये दो फिर से तीन डवल क्रोशे हैं तो तीन के उपर हमें चार बनाना है ठीक है इध्यान दीजेगा पहले के उपर एक बनाएंगे दूसरे के उपर एक तीसरे के उपर दो बनाएंगे इसी तरह से करते हैं हम ये चौकी राउंड भी कम्प्रिट कर लेंगे तो ये राउंड हमारी कम्प्रिट होगी जहां हमने फ्रंट पोस्ट बनाएं इसके उपर यहाँ जो चेन है इसने सिलिप करते हुए से जाइंट करेंगे आप देखे एक चेन बनाएंगे धागे को लंबा कीचेंगे और यहाँ पर फिर से फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ऐसे लिए हमने इसे फ्रंट पोस्ट बना लेंगे एक फ्रंट पोस्ट और यह दूसरा फ्रंट पोस्ट अब इस राउंड में हमें नॉर्मल चार डबल क्रोस है अब इसके उपर हमें पांच बनाना है जो चौता नंबर का double crochet है यानि फौर्थ नंबर का इस पे आपको इसमें दो double crochet बनाना एक और ये दो ठीक है फिर से दो हम front post बनाएंगे इस तरह से crochet पे धागा लेंगे और ऐसे इस तरह से लेना है हैं एक और ये दो अब देखी अब इसी तरह से आपको हर लाइन में जाते होए जैसे इस राउंड में मार पांस टेबल कुरसे होगी ठीक है पांस टेबल कुरसे जैसे एक दो तीन चार पांस नेक्स राउंड में 6 हो जाएगी फिर 7 फिर 8 पे 9 तो आपको देखिए कहां से count करना है first और second round यह दो round को छोड़ते वे first और second round को छोड़ देना ठीक है third से हम यहां से count करेंगे तो एक हो गई दो तीन ठीक है तीन round हो गई इसकी बाद 4 round और कर लेते हैं उसकी और फिर आगे आपको दिखाते हो कि क्या करना है यहां पर फिर color change होगी फिर design change होगा तो कर लेते हैं फिर दिखाते हैं आपको तो यहां पर देखिए हमारी इसकी लंबाई compute हो गई है तो मैंने यहां पर उन पर यह रांट बनाए है कर यहां से एगर count करते हैं तो टूटल साथ है एक दो तेन चार पाँच छे और यहां पर इस तरह से नापेंगे एसे लेना है में टोटल 6 इंच हमने इसे बनाया वा ठीक है इस तरह से आपको नाप लेना है जिसकी बच्चे कर बना रही है पहले सर नाप लें किसी का 5 हो 6 हो यह साथ हो तो पहले इसी तरह से फंदा बढ़ाते भी जाए उसकी बाद जो नेक्स इस्टेप बताऊंगी तो व से नापनाई होई थी से इसिय के बीच में यहा पे लेंगे इस जगघ कर करेंगे अ कांड कर लेंगे एक अ दो डबल क्रोस है, तीन डबल क्रोस है, चार डबल क्रोस है, पांच डबल क्रोस है, छे डबल क्रोस है, और ये साथ डबल क्रोस है, यहाँ पर इपने सेबन डबल क्रोस है कर लिया, अब यहाँ पर देखे एक और दो चैन छोड़ेंगे, तीसरी वाले चैन पर हम इसे सिंगल साथ तरव तरव करना एस से जोड़ी एंगए है करने का है ये मुद्ध पर सिंगल कोशिए ढेंगे पिर टागा लेंगे एक और दो चैन और यह साथ डबल कोर्स है करने करने के फिर से हम एक दो छेंज छोड़ेंगे तीसरा यहां जो यह फ्रंट पोस्ट है यहां पर लेंगे और सिंगल को ज़्यांट परेंगे ठीक है अब इसी तरह सी यहां बनती वे जाएगी यहां सिंगल को से पिर एक और दो दो चेंड छोड़ेंगे तीसरे बारे से स्ट रे पडर के साथ के साह ऐसे सब्ढ़ को भींड कु के साथ इस तरह से ह内लो और की राउंड कंपलिक हो गये यवाले डिजांग कितनी बनी होई मेरी तो काउंट कर लेते हैं यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, ग्यारा, बारा, टोटर यहां पर बारा बुना हुआ अब देखिए यहां पर जो मैंने यहां से यहां तक जो 6 इंच नाप की हुई है तो सबकी अपने अपनी बुनाई होती है, किसी के जादा रो में भी 6 इंच हो सकती है, यह कम रो में भी क्योंकि किसी की बुनाई हलकी कोई बुनाई करते हैं, यानि लूज हातों से कोई टाइठा हातों से ठीक है इस तरह से लेंगे, अब इसे, यहाँ पे सबसे पहली वरी जी चेन है, यहाँ पे सिलिप करते विसे जयंट कर लेंगे, एक चेन बनाते विए धागे को ललका से लंबा खीचते वे छोड़ देंगे, अब जो हमारा यह परपल कलर का धागा इसे खीचते वे, इस सिंगल क्रो अब यहां से देखे चेन बनाएंगे एक दो और यह तीन चेन से इसी जगह पर डालेंगे और हम यहां पर डबल क्रोशे बनाएंगे जैसे यहां पर हमें साथ डबल क्रोशे बनाएं यहां भी हमें साथ डबल क्रोशे ही बनाना है दो डबल क्रोस है, तीन डबल क्रोस है, चार डबल क्रोस है, पाँच डबल क्रोस है, छे डबल क्रोस है, और ये साथ बार डबल क्रोस है, ठीक है, सेवन डबल क्रोस है, यहाँ भी हमने परपल से बना लिया, अब यहां पर जो हमने 7 double crochet बनाया था देखिए 1,2,3,4,5,6 और 7 तो 4th नमबर पर हम यहां पर जाते हैं इसे single crochet से joint करें ठीक है तो 1,2,3 और यह 4 यहां पर आएंगे single crochet के साथ से joint कर लेंगे अब यहां से लेंगे आप देखिए जहां single crochet बना हुआ है इसी जगह पर आपको लेना है और यहां पर हलका सा धागा खीचते हैं यहां पर हम यहां पर हमारी उसी तरह से चलेगी लेखिए आपको joint करना है चौथे नमबर पर जैसे यहां से बनाये हमें 7 double crochet फिर देखिए 1,2 तीन और यह 4 चौथे नमबर पर single crochet के साथ joint करें यहां पर देखिए हमारी यह purple से यह line भी complete हो गई यह second line चल रहे है हमारी अब यहां पर slip stitch कर देंगे यहां से 1,2,3,4,5,6 और यह साथ यहां पर लिए हमने इस chain पर slip करते हुए से joint कर लेंगे ऐसे एक chain बनाते हुए धागे को लंबा खीचते हुए side कर लेंगे अब यहां पर फिर से हम yellow color लेंगे ठीक है जिदर आपका धागा से ही लगे उदर से खीचते हुए अपसे बना ले ठीक है तो यही राउंड को आपको दो राते हुए 7 double crochet वारी राउंड जो है एक दो बन गे तीन और चार बना लेती हुए अगर आपको लगे कि थोड़ा से जादा यह बड़ा फैल रहा है तो पांच राउंड तक भी आप इसे बना ले ठीक है जैसे मैंने एक और दो बनाया है 7 double crochet वारी लाइन आप 5 राउंड भी बना सकती है तो कर लेती हूं आगे तीन 7 double crochet 4 7 double crochet ठीक है उसके बाद हमने रेखिए यह जो पांच राउंड आया अगर इस तरह से देखते हैं एक दो ठीक है यह तीस राउंड इस चौथे नमबर से हमने यहाँ पे 8 double crochet बनाया एक दो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ इसके बाद जो फिर येलो राउंड हमारा है इसमें हमने 9 double crochet बनाया है लास्ट वाले में हमने यहाँ पे 10 double crochet बनाया हुआ ठीक है अगर इस तरह से सीधे सीधा काउंट करते हैं इस तरह से लंबाई में ठीक है तो एक दो हमने यहाँ पे 7-7 बनाया हुआ है तीसरा वाला जो हमने यहाँ पे बनाया है यह हमारा 10 double crochet अब आठवे वाले पर 10 double crochet बनी यहां पर 10 double crochet बनी हूई है इस तरह से 9-10 इस तरह से करते हैं अगर आपको और भी यह से नीची फैलाना है तो क्या करें एक round और बना दे यहां पर जम नहीं पर डबल क्रोसे बनाया, आप ही 11 बनागे, तो मैं आप बचेक पहना के दिखाती हूँ कि कैसे लगेगी, ठीक है, अगर छोटे बचेक लिए बना रहे हैं, तो डबल क्रोसे यहां से कम करते हूँ पहले बनाए, जैसे मैंने 7 डबल क्रोसे स्टार्ट किया हुआ है, तब 5 डबल क से बनाए, फिस साथ बनाए, उसके बाद 8, 9, 10 कि कि जितना आपको चाहिए नीचे है, हैट की इस तरह से देखिए आपर, इस तरह से यह क्या पाएगी हमारी बन के, ऐसे यह निकलिए रहेगी, आप चाहिए तो यहां पर डोरी देदे ताकि बच्चे की सर से खुले न, औ फिलावर लगाना चाहती है, हैति हां उपक फिलावर दे दे यह तो इस तरह से बहुत ही खुऴस्त, लगाने की कुछ है अगर आप चाहें के लगा सकती है, किसी तरह सी, इह दो कलर में कोई भी, कलर का बनाले लगा लगा लगाले, और उसके बादे हम बड़ा से खुलाव बनाई है उमीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं कुछ नी वीडियो के साथ थैंक यू